नमस्कार, Sanskriti IAS के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं संरक्षित इमारतें। वर्तमान में यदि बात की जाए भारत में तो तीन हज़ार छह सौ तिरानवे इमारतें ऐसी हैं जो संरक्षित हैं, यानी कि वहां पर कोई निर्माण कार्य नहीं किया जा सकता है। 100 मीटर के एरिया में लोगों को जाने की अनुमति नहीं है। लेकिन अब क्या है, एक दोबारा से सर्वेक्षण किया गया है और ASI अब 18 जो संरक्षित स्मारकें हैं उनको इस सूची से हटा रही है। क्यों हटा रही है इस संरक्षण की सूची से, इस पर हम बात करेंगे। वर्तमान में कहां-कहां पर कौन-कौन सी ऐसी इमारतें हैं जिनको यहां से हटाया जा रहा है और किस प्रकार से सरकार के पास यह अधिकार है कि वह किसी क्षेत्र को संरक्षित रख सकती है या किसी को उस संरक्षण से बाहर कर सकती है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा अंत तक वीडियो में। चलिए शुरुआत कर लेते हैं हम आज के वीडियो की। तो इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, क्योंकि न्यूज़ यह है, Why center won't protect these 18 lost monuments। तो यहाँ पर एक वर्ड लिखा है that is lost monuments। जब यहाँ पे सर्वे किया गया तो ये मॉन्यूमेंट्स मिले ही नहीं, इस वजह से इन 18 ये जो संरक्षित स्मारकें हैं इसको सेंटर के द्वारा असंरक्षित क्षेत्र घोषित किया जा रहा है और उस सूची से हटाया जा रहा है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं आप थोड़ा सा इसमें डिटेल में। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि ASI, इंग्लिश में हम कहते हैं इसको archeological survey of india, इसने 18 संरक्षित स्मारकों को सूची से हटाने का फैसला किया है। अब यह सूची से क्या हो जाएंगी, हट जाएंगी। चलिए बात कर लेते हैं शुरुआत से। तो वर्तमान में राष्ट्रीय महत्व के हमारे पास, जैसे कि मैंने आपको बताया, 3693 इमारतें हैं टोटल भारत में जिनको सरकार के द्वारा संरक्षित किया जा रहा है। ठीक है, इनकी सुरक्षा और रखरखाव की जो जिम्मेदारी है वो सांस्कृतिक मंत्रालय के अधीन है, जो कि ASI करती है। ठीक, वर्ष 2013 में नियंत्रण और महालेखा परीक्षक ने जब अपना सर्वे किया तो उसमें पाया कि 92 ऐसे मॉन्यूमेंट्स थे जो लापता थे, उनको लापता घोषित कर दिया गया। किसके द्वारा? नियंत्रण और महालेखा परीक्षक के द्वारा, जब उन्होंने सर्वे किया था। कब? 2013 में, क्योंकि वह मिली नहीं। इसके पश्चात ASI ने 42 स्मारकों को पहचान करने में उन्हें कामयाबी मिली और 42 उसमें से पता लगा ली गई। जबकि 2023 में दोबारा से जब सर्वे किया गया तो 50 संरक्षित स्मारकों को लापता घोषित कर दिया गया। और यहाँ पर आप देखोगे कि संसदीय स्थायी समिति ने रिपोर्ट भी पेश करी, उसके अनुसार उन्होंने बोला कि 26 जो स्मारकें हैं वो कैसे नष्ट हुई हैं, शहरीकरण के कारण नष्ट हुई हैं, यानी कि उनको कंस्ट्रक्शन में, बिल्डिंग्स के निर्माण में, पुल बनाने में, इन सारी चीज़ों में तोड़ दिया गया। ठीक है, अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि जब यह इमारत संरक्षित थी, ठीक है, और वहां पर 100 मीटर के एरिया में किसी को जाने की अनुमति नहीं है, प्लस 300 मीटर एक के एरिया में विनियमित करने की उसकी अनुमति नहीं है, तो कैसे इनको तोड़ दिया गया? इसी को कहते हैं घोटाला। ठीक है, उसके पश्चात जहां पर लोग फंसते हैं, ईडी का मुकदमा चलता है एंड then वो जेल जाते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, वहाँ पर उसको अलाउ कर दिया गया कि हाँ आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, भारत सरकार ने इसको संरक्षित किया है, वो कहीं पर भी कुछ भी बना सकती है, उसके पास अथॉरिटी है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि 26 जो स्मारकें हैं वो शहरीकरण के कारण नष्ट हो गई या फिर जलाशयों में डूब गई। ठीक है, और 24 स्मारकों के बारे में अभी तक कोई भी सटीक जानकारी नहीं मिली है कि ये स्मारकें हैं भी या नहीं है। वर्तमान सूची में 18 स्मारकों की पहचान 24 लापता संरचनाओं से की गई है। तो बेसिकली जो 18 स्मारकें हैं उनकी पहचान जो यहाँ पर मिल नहीं रही थी ना, 24 स्मारकें उनमें से की गई हैं और इनको अब इस सूची से हटाया जा रहा है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, केंद्र द्वारा जो लापता हो गए हैं उसमें क्या क्या स्मारकों का कारण बताया गया है। चलिए इसको देख लेते हैं कि शहरीकरण के कारण ये अचिन्हित हो गई थी, पता नहीं चल पा रहा था कहाँ पर कौन से स्मारकें हैं, लोगों ने वहाँ पर कंस्ट्रक्शन कर दिया, रोड, पुल और इस तरह की चीज़ें बना ली, तो ये लापता हो गई हैं। साथ ही साथ उनके ऊपर घर, दुकानें या सड़कें बना ली गई हैं, कब्जा कर लिया गया है लोगों के भी द्वारा कई बार। जलाशयों और बांधों के कारण ये जलमग्न हो गई हैं, इस वजह से भी ये जो इमारतें थी संरक्षित थी उन पर उनको पहचान नहीं की जा रही है। सुदूर स्थानों और घने जंगलों के कारण उनके उचित स्थान की पहचान करना मुश्किल हो गया है। सुरक्षा की बेसिकली कमी है। या यदि हम पूरी 3693 स्मारकों को संरक्षित करना चाहते हैं तो जो हमें कर्मी चाहिए दैट इज 7000, लेकिन वर्तमान में जो हमारी बजट बाधाएं हैं उनके कारण सिर्फ हमारे पास 2578 सुरक्षा कर्मी हैं जिनको सुरक्षित रख रहे थे। ठीक है, और वो भी कितने स्थानों पर, 248 स्थानों पर ही ये सुरक्षाकर्मी वहां पर थे। ठीक है, तो ये बात बताई गई है कि कहीं ना कहीं हमारे पास उनको संरक्षित करने का पैसा नहीं था, बजट की कमी आ रही थी, ध्यान नहीं दिया गया प्रशासन के द्वारा, जनता ने कई बार उस पर कब्जा कर लिया, रोड या घर, सड़कें या दुकानें बना दी गई हैं, इस वजह से जो हमारे संरक्षित क्षेत्र हैं वो गायब हो गए हैं। हम यहाँ पर ये भी समझेंगे कि संरक्षित क्षेत्र आखिर कौन से होते हैं और किसको किसको संरक्षित क्षेत्र हम मानते हैं। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें कि सूची से जो हटाए जाने वाले मुख्य संरक्षित क्षेत्र हैं बेसिकली कौन कौन से हैं जिनको हम कह रहे हैं कि ये लापता हो गए क्योंकि वो मिल नहीं रहे हैं। नाम हम उनका जानते हैं लेकिन जिस जगह पे थे अब वो उस जगह पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। ठीक है, सबसे पहला आ जाता है अरुणाचल प्रदेश में तांबा मंदिर, जो बहुत ही ज़्यादा फेमस था, ऐतिहासिक रूप से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था भारत के लिए। अब उस मंदिर की पहचान नहीं की जा पा रही है कि वह कहाँ पर है। दूसरा है हरियाणा के कोश मीनार का मंदिर। तीसरा है दिल्ली में बारह खंबा कब्रिस्तान और इंचला वाली गुमटी। इसके पश्चात मध्य प्रदेश में है बछौना के किले में जो शिलालेख था वह। राजस्थान में बारह में बारहवीं सदी का एक मंदिर स्थित था जिसकी हम वर्तमान में पहचान नहीं कर पा रहे हैं। जयपुर के किले में एक शिलालेख था जो नहीं मिल रहा है। उत्तराखंड के कुटुंबरी क्षेत्र में तेरह बटे सोलह की जो नाली है उसको संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था क्योंकि वह हिस्ट्री के अकॉर्डिंग बहुत ही ज्यादा हमारे लिए महत्वपूर्ण थी। और सबसे ज्यादा जो संरक्षित क्षेत्र चिन्हित किए गए हैं वो उत्तर प्रदेश के चिन्हित किए गए हैं। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश से कुल इतने क्षेत्र हैं जो नहीं दिखाई दे रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं। सबसे पहले है गाजीपुर में बरगद का बाग जो था, दूसरा है कटरा नाका बंद का कब्रिस्तान, तीसरा रंगून में गनर बॉर्किट का मकबरा, इसके बाद गऊ घाट आ जाता है, जहरौला रोड में मील छः और आठ पर जो कब्रिस्तान स्थित था वह नहीं मिल रहा है। लखनऊ फैजाबाद रोड पर मील तीन चार पाँच की कब्रें जो हैं, यहाँ पर एक लिंग मंदिर स्थित था जिसको हम नहीं ढूंढ पा रहे हैं, और तेलिया नाला बौद्ध खंडहर। ये जो जितने भी ऐतिहासिक स्मारकें थी वो पूरी तरीके से क्या हो गई हैं, नष्ट हो गई हैं मानव प्रतिक्रियाओं के कारण, मानव हस्तक्षेप के कारण, या आप कह दो कंस्ट्रक्शन के कारण। ठीक है, आगे देख लेते हैं राष्ट्रीय महत्व के स्मारक, ये कैसे हम इनको संरक्षित करते हैं और किस प्रकार से इनको संरक्षित किया जाता है या चिन्हित किया जाता है। तो पुरातात्विक, ऐतिहासिक और वास्तुशिल्प की दृष्टि से राष्ट्रीय महत्व रखने वाला किसी भी प्राचीन स्मारक को राष्ट्रीय महत्व के स्मारक घोषित किया जाता है, चाहे वो पुरातात्विक से रिलेटेड हो, जैसे आपने शिलालेख देखा, ठीक है, इतिहास से रिलेटेड हो, चाहे वो मंदिर हो, मकबरा हो, कोई नाली हो, कब्रें हो, या वास्तुशिल्प से रिलेटेड हो, कोई मंदिर हो जहाँ पर वास्तुशिल्प बनाया गया। तो यदि ऐसे क्षेत्र हैं जो ऐतिहासिक दृष्टि से इन तीनों कैटेगरीज में आ रहे हैं, उनको हम संरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया जाता है। किसके द्वारा? ASI के द्वारा। ठीक है, यह कम से कम 100 वर्ष से विद्यमान होने चाहिए, 100 साल पुराने होने चाहिए, उसकी यह कैटेगरी होती है। यह प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम आपके 1958 के तहत संरक्षित किए जाते हैं, और इसी की धारा यानी कि पुरातत्व और अवशेष अधिनियम 1958 की धारा 35 के तहत हम इन संरक्षित क्षेत्रों को उनकी सूची से हटा सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं राष्ट्रीय महत्व के स्मारक घोषित करने का उद्देश्य क्या होता है कि इनका रखरखाव करना है, इनको संरक्षित करना है, जिनको हम संरक्षित करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। आगे बात करते हैं ASI को सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व वाले स्मारकों को संरक्षित करने का अधिकार है, और ये जो पूरा पूरा अधिकार है वो किसके पास है? ASI के पास है, यानी कि archeological survey of india के पास है। आगे बात कर लेते हैं कि इसमें हम किन किन संरचनाओं को सम्मिलित करते हैं, कौन कौन से स्थानों को सम्मिलित करते हैं। सबसे पहला यदि मैं बात करूं वास्तुशिल्प में, तो वहां पर हमारे मंदिर आ जाते हैं। तो यहाँ पर मंदिर, मस्जिद, मकबरे, किले हो जाएंगे आपके, स्तूप, कब्रिस्तान, गुफा, शैल जो रूपकृति होती है वह, उत्कीर्ण लेख और एकाश्म आदि, यह सभी हैं जिनको हम संरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत रख सकते हैं। राष्ट्रीय महत्व के घोषित स्मारकों से संबंधित जो प्रावधान है वो क्या-क्या है। देखिए, स्मारक के 100 मीटर, जैसे मैंने बताया कि 100 मीटर के एरिया में कोई भी मानव हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और ना ही वहां पर कोई जा सकता है। वहां पर वहां की जो सिक्योरिटी है सिर्फ वही जा सकती है, वही कार्य करेगी। और इसके पश्चात जो 200 मीटर के एरिया होता है वहां पर विनियमित क्षेत्र, यानी कि 100 ये और प्लस 200 ये, यानी कि 300 मीटर का जो एरिया है वहां पर विनियमित क्षेत्र है, यानी कि कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं किया जा सकता है। लेकिन अभी आपने देखा कि कारण क्या था बिल्डिंग्स के जाने का, कि वहां पर लोगों ने घर बना दिए हैं, कई बार मंदिर बना दिए गए हैं, कोई सड़कें या पुल चले गए हैं, तो इस वजह से ये जो इमारतें हैं वो नष्ट हो गई हैं। पूरी गलती सरकार की नहीं है, हमारी भी है, क्योंकि हम भी कई बार वहां पर अगर टूट गया है टीला या कुछ हो गया तो हम क्या करते हैं, वहां पर क्षेत्र बना लेते हैं, अपना घर बना लेंगे, दुकानें बना लेंगे। लेकिन ये कमी किसकी है? सरकार की है, क्योंकि उसके पास इतने सुरक्षाकर्मी नहीं है जो वहां पर तैनात रह सके और कार्य कर सके और सरकार उसको अच्छे से संरक्षित कर सके। तो इसकी वजह से हमने अपनी 18 जो ऐतिहासिक इमारतें थी बेसिकली उनको खो दिया है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं इसमें स्मारकों को असूचीबद्ध करने का तात्पर्य क्या है। तो जैसे मैंने बताया कि कौन सी धारा है, पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम 1958 की धारा 35 के तहत हम इनको सूची से हटा सकते हैं। ठीक है, ASI जिन्हें राष्ट्रीय महत्व का ना समझे, अगर ASI को ऐसा लग रहा है कि वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, देन वो इनको क्या है, हटा सकती है। सूची से हटाए गए स्मारकों के प्रति ASI सुरक्षा के लिए जिम्मेदार नहीं रह जाता है। जब वह सूची से हट जाएंगी तो यहाँ पर ASI की कोई भी जिम्मेदारी नहीं है सुरक्षा की, अब चाहे वहाँ पर कोई भी कैसा भी कार्य किया जाए। लेकिन ASI ने कब हटाया है कि जब वो स्मारकें मिल ही नहीं रही हैं तो सुरक्षा की कोई बात ही नहीं है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं अंत में प्रश्न। प्रश्न हमारा क्या है, प्रश्न है कि राष्ट्रीय महत्व के जो स्मारक हैं इनके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। घोषित किए जाने वाला स्मारक कम से कम 200 वर्ष पुराना होना चाहिए। इस स्मारक के 100 मीटर के दायरे में निर्माण निषिद्ध क्षेत्र माना जाता है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का आंसर आप मुझे अवश्य कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।